चलो यार बच्चों स्टार्ट करेंगे हम लोग, आ जाओ, ध्यान देना बेटा। CAFM, corporate accounting and financial management का ये सेकेंड लेक्चर है, राइट। कुछ बच्चों ने दिसंबर में, दिसंबर में पढ़े होंगे ना, 10-12 Lectures आपने पढ़े होंगे। जो बच्चा ये लेक्चर रिकॉर्डेड देख रहा है, रोहित ये लेक्चर ले लेना बेटा, सारे लेक्चर ड्राइव पे अपलोड करने बोलना यहाँ से कल से जो है। जो बच्चों ने दिसंबर मंथ में पढ़ा होगा या जो भी बच्चे लेक्चर रिकॉर्डेड देख रहे होंगे, बड़ा सिंपल सा मैं बात बोल रहा हूँ, कल से जो मैंने स्टार्ट किया वहां से जीरो से देखना। सर दिसंबर मंथ में जो 10-12 लेक्चर ले रखे थे वो ऑलरेडी हमारे ड्राइव पे पड़े हैं, कुछ नहीं करना है बेटा उसका, है ना, वो 10-12 लेक्चर बोनस है। ये आज का हमारा CAFM का सेकेंड लेक्चर है। तो मोरल ऑफ द स्टोरी, कल हमारा जीवन का पहला लेक्चर था, आज हमारा दूसरा लेक्चर। इसके पहले का आपने कुछ नहीं देखा होगा तो भी चलेगा, अपलोड। चलो स्टार्ट करेंगे हम लोग। देखो बेटा, लास्ट लेक्चर में मैंने इंट्रोडक्शन टू फाइनेंशियल accounting में बेसिक स्टार्ट किया था, आप सभी को अगर याद आ रहा होगा तो। आसान भाषा में accounting का मतलब क्या होता है? To record the financial transaction. Financial transaction का मतलब क्या होता है? मनी और मनीज वर्थ में ऑन ईदर साइड। बच्चों प्लीज ध्यान देना, मनी और मनीज वर्थ में ऑन ईदर साइड अगर कुछ एक्सचेंज हो रहा है तो उस सिनारियो को मैं क्या बोलूंगा प्यार से? Financial transaction. उस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का हमें क्या करना है बेटा? रिकॉर्डिंग करना है। कैसे? With the help of rules of accounting. Recording कैसे करना है? With the help of rules of accounting. कौन से रूल यूज करना है? डेबिट क्रेडिट के। अभी तक हमने रूल देखे है क्या? नो। बेटा सब लोग प्लीज ध्यान देना, बस ये समझ में आ गया ना तो आपको आगे आने वाले कॉर्पोरेट accounting के चार टॉपिक में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप लोगों के लिए एंट्रीज बहुत सिंपल हो जाएगी। और अगर यहाँ ध्यान नहीं दिया तो पक्के में आप आगे जाकर के बोलोगे कि अकाउंट टफ है और मास्टर अच्छा नहीं पढ़ा था, है ना। उसके पीछे की वजह क्या रहेगी? अगर किसी बच्चे ने बेसिक में ध्यान नहीं दिया तो उसको डिबेंचर और शेयर कैपिटल समझ में नहीं आएगा, और शेयर कैपिटल समझ में नहीं आया तो वो सबसे पहले इंस्टीट्यूट को गाली मारेगा, फिर टीचर को गाली मारेगा और वो अपने आप को सेव कर देगा। मैं पहले बता देता हूं मेरा ड्रॉबैक क्या है। तो अगर यहाँ पे ध्यान नहीं दिया तो शेयर कैपिटल डिबेंचर समझ में नहीं आएगा, और यहाँ पे ध्यान दे दिया तो आप बोलोगे कि नहीं बॉस, अकाउंट्स में मास्टर भगवान है। भगवान वगैरह कुछ नहीं है, बस बेसिक अगर आपको समझ में आया तो एंट्रीज आपको आसानी से आ जाएगी। सिंपल सा लॉजिक है, है ना। तो नंबर्स अगर नहीं, नंबर से नफरत है तो मैथ्स अच्छा लगेगा क्या? बस वैसे ही समझो ये अपने लिए बेसिक है पूरा। इसके बगैर आने वाले चार टॉपिक की एंट्रीज नहीं होगी। आ जाओ आगे ध्यान देना। सिस्टमेटिक वे में मतलब कैसे रिकॉर्ड करना है? रूल्स ऑफ डेबिट और क्रेडिट। जो आप लोग सब्जी और पान वाले का accounting देखते हो, क्या वो डेबिट क्रेडिट का रूल यूज करते हैं क्या? नो, वो तो बस अनसिस्टमेटिक वे में रिकॉर्ड करते हैं। और आपने अगर एक चीज देखी होगी, आप भी ये स्टूडेंट लाइफ में सारे बच्चे बेटा प्लीज ध्यान देना। यस बेटा, गुड मॉर्निंग। <clears throat> ऑब्लोंग रजिस्टर दिखा दो एक बार।
ये ए फोर साइज का रजिस्टर रहता है, दो सौ ढाई सौ पेज का भी ले सकते हो। दुकानदार को बोला कि accounting सब्जेक्ट के लिए रजिस्टर चाहिए तो भी वो दे देगा। ए फोर साइज का पेज या इससे बड़ा पेज भी चलेगा, लीगल साइज के पेज का भी रजिस्टर चलेगा, बस वो छोटी वाली नोटबुक मत यूज करना, है ना। आ जाओ, देखो ध्यान देना। तो हाँ, अभी मैं क्या बोल रहा था, आप लोग भी जो पॉकेट मनी का हिसाब किताब रखते हो, आप लोग सिर्फ क्या लिखते हो, किसी से कितना लेना है तो वो लिख लेते हो, किसी को कितना देना है तो वो लिख लेते हो, और आपके पास में बैलेंस कितना बचा है वो लिख लेते हो, बस इतना ही लिखते हो ना। आप लोग कोई डेबिट क्रेडिट का रूल यूज नहीं करते, ना ही आप लोग लेजर्स बनाते हो, ना ही आप फाइनल अकाउंट बनाते हो, बस आप इतना लिखते हो कि किससे कितना लेना है, किसको कितना देना है, बचा हुआ आपका खर्चा हो गया, ऐसा हम लोग समझते हैं। तो हमें ये अनसिस्टमेटिक वे में accounting नहीं करना है। बच्चों मैं एक बार आपको फिर से बता दूं, हिसाब की क्लास चल रही है। हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में accounting का मतलब देखा था, किसकी accounting करते हैं ये देखा था, किसकी करते हैं, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की। वन मोर टाइम, किसकी करते हैं, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। ये मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आगे जाके हम लोग जब फुल फ्लेज क्वेश्चन पढ़ेंगे ना, आधे आधे पेज के क्वेश्चन रहेंगे, तो उसमें कुछ इंफॉर्मेशन इंग्लिश में कुछ सेंटेंस, कुछ वाक्य ऐसे लिखे रहेंगे और बच्चा मुझे बोलेगा सर इसका एंट्री क्या होगी। तब मैं आपको ये आज का दिन याद दिलवाऊंगा कि हम लोग accounting किसकी करते हैं, तो सबने बोलना फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की। और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन मतलब क्या, जहां पे मनी और मनीज वर्थ में ऑन इधर साइड कुछ एक्सचेंज हुआ तो ही वो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन रहेगा। उस इंफॉर्मेशन में अगर मनी और मनीज वर्थ में कोई लेन देन नहीं हो रहा है बिटवीन टू पार्टी और बिटवीन टू पर्सन और बिटवीन टू अकाउंट, तो उसकी accounting होगी क्या? नो। ये बात समझ में आ रही है सभी को? क्योंकि क्वेश्चन में तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी रहती है, सभी का थोड़ी ना accounting करना है। बच्चा वहां पे थोड़ा सा एग्जाम में कंफ्यूज हो जाता है, बच्चा बोलता है सर अब इसका क्या करना, ओनर ने बिजनेस स्टार्ट किया और आपको अमाउंट दिया ही नहीं है, बस इतना बोला है ओनर ने बिजनेस स्टार्ट किया, इसकी accounting होगी क्या? नो। एक एम्प्लॉय को कंपनी में जॉब, एक जैसे मान लो अपने यस अकेडमी के अंदर में एक इंटरव्यू लिया कल, एक लड़के का फाइनल किया जॉब बारह हजार रुपए पर मंथ से, इसका accounting होगा क्या? नो। कब accounting होगा? जब एक महीना खत्म हो जाएगा, जब उसकी सैलरी ड्यू होगी तब accounting करेंगे। ये तो अभी सिर्फ एक इंफॉर्मेशन है, उसने आया, इंटरव्यू दिया और मैंने फाइनलाइज कर लिया, accounting अभी नहीं होगा। Accounting कब होगा? जब वो एक महीना काम कर लेगा, जब पैसा देना बाकी रहेगा, जब ड्यू हो जाएगा तब accounting होगी। तो ये समझना बहुत जरूरी है कि accounting किसकी होती है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन मतलब क्या, मनी और मनीज वर्थ में ऑन इधर साइड अगर कुछ एक्सचेंज हो रहा है तो हम लोग उसी सिनारियो का क्या करते हैं, accounting. बाकी और किसी भी चीज का accounting नहीं हो। ये बात क्लियर है?
accounting क्यों करते हैं हमने देख लिया है, वजह है प्रॉफिट लॉस कितना हुआ धंधे में, इनकम एक्सपेंस कितने, किससे कितना लेना है, किसको कितना देना है, बिजनेस की औकात क्या है, और डिसीजन मेकिंग के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए, इसीलिए हम लोग accounting कर रहे हैं। उसके बाद हमने कुछ बेसिक टर्म्स देखी थी। असेट का मतलब देखा था, property of every description of the business, और कहना इसे resources having future economic benefit, ऐसे रिसोर्सेज जिसका बिजनेस को फ्यूचर में भी इकोनॉमिक बेनिफिट हो रहा है, उन रिसोर्सेज को मैं प्यार से क्या बोलूंगा, ए तिलकधारी इधर ध्यान देना मुन्ना, तो देख के स्माइल कर रहा है, कौन है, यहां ध्यान दे। एसेट का मतलब बता, okay, resources having future economic benefit, हर वो रिसोर्सेस जिसका बिजनेस को फ्यूचर में भी इकोनॉमिक बेनिफिट मिलेगा, उन रिसोर्सेस को हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं, एसेट। यस और नो? जैसे cash car, computer, furniture, land, building, plant, machinery, copyright, patent, trademark, goodwill, ये सब क्या है, एसेट्स। उसके बाद liabilities are the financial obligations of the business. Example लिखो लायबिलिटीज के फटाफट से, यहां तक लिखा हुआ था ना सभी ने, सब लोग ध्यान देना बेटा, लिखो बेटा liabilities are the financial obligation. सबसे पहला एग्जांपल लिखो बैंक लोन, या फिर ऐसा लिखो एनी अमाउंट, इसमें सभी आ जाएगा, any amount payable to third party. तो थर्ड पार्टी बाहर वाले को किसी को देना है तो हम लोग क्या बोलेंगे बेटा कि वो मेरे लिए लायबिलिटी है, और जिस किसी को देना है बाहर वाले को वो कौन है, थर्ड पार्टी। तो थर्ड पार्टी क्यों बोला? अरे बाबा एक है बिजनेस, एक हूं मैं, ये बिजनेस, ये बिजनेस का ओनर, और मुझे ये इसको पैसे देने हैं, तो ये कौन हो गई, थर्ड पार्टी। यस और नो? थर्ड पार्टी यानी किसी बाहर वाले को जो देना है, तो सब क्या हो गया मेरे लिए बेटा, फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन। और लायबिलिटी बोल सकता हूं प्यार से, है ना, any amount payable to any third party और एनी अमाउंट पेएबल किसी थर्ड पार्टी को देना है, या मुझे अगर किसी को मनी और मनीज वर्थ में कुछ देना है तो मेरे लिए क्या हो गई, लायबिलिटी। कुछ बात समझ में आ रही सभी को, है ना। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे बाकी और बहुत सारे एग्जाम्पल है, बिल्स पेएबल है, any amount payable, loan taken, repayable in future, ये सब क्या है मेरे लिए, ऑब्लिगेशंस और लायबिलिटीज। उसके बाद लिखो बेटा कैपिटल, फटाफट से बताओ कैपिटल यानी क्या होता है। हाँ बेटा बेसिक टर्म्स है, फटाफट से खत्म करते हैं दस मिनट के अंदर में, फिर मैं आपको accounting कैसे करते हैं वो बता देता हूँ आज, है ना। और जो मैं तरीका बता रहा हूँ बस वैसे ही आपने कर लेना है अच्छे से। बोलो बेटा capital, capital, owners fund, okay.
जो हम बिजनेस में यूज करते हैं। मैंने एक बैंक से लोन लिया दस लाख रुपए बिजनेस में यूज करने के लिए, वो दस लाख रुपए जो बैंक से लोन लिया, क्या वो कैपिटल है क्या? आप बोले जो बिजनेस में यूज करते। ओके, मैं अकेला ही हूँ, पार्टनर नहीं है मेरा कोई। अरे वैसा वाला सिंगल नहीं, बिजनेस में सोल प्रोपराइटर, बिजनेस में मैं सोल प्रोपराइटर हूँ। हाँ बोलो बोलो, सही जा रहे हो आप, बोलो, ट्राई करो। और कोई? मार्केट से, मार्केट से रेस किए, मार्केट में बैंक है और मैं बैंक में जाकर के पैसा ले रहा हूँ उनसे। मैंने बैंक वालों को ये मेरा गोल्ड का रिंग दे दिया, गिरवी रखा और उनसे पैसे उधार लिए, क्या वो कैपिटल है क्या? हाँ, इन्वेस्टमेंट, वेरी गुड, एक सिंपल में सेंटेंस में। हाँ ओके, जो फिक्स असेट को परचेस करने के लिए यूज होते हैं। मैंने मेरे जेब से धंधे में पैसा लगाया और उससे मैं फिक्स असेट नहीं खरीद रहा हूँ, ये मेरी एम्प्लॉय है, मैं इसको सैलरी दे रहा हूँ, तो जो मैंने मेरे जेब से पैसा लगाया बिजनेस में, क्या वो कैपिटल नहीं है? मैंने फिक्स असेट के लिए यूज नहीं किया उसको। बोलो बेटा। ओके, मैंने बिजनेस में गोल्ड लाया, मनी नहीं लाया। अब आप बोले ना money brought in by the owner, तो मनी नहीं लाया, गोल्ड लाया, तो क्या वो कैपिटल नहीं होगा? होगा। ओनर का जो कुछ मनी और मनीज वर्थ में इन्वेस्टमेंट है बिजनेस में, हम लोग उस इन्वेस्टमेंट की सम टोटल को क्या बोल देंगे? कैपिटल। एक बच्ची ने बोला भी, क्या बोला था बेटा उसने? देखो तो इन्वेस्टमेंट लिख लो फटाफट से, investment by the owner in the business is called as capital. Owner का धंधे में जो कुछ इन्वेस्टमेंट है, उस इन्वेस्टमेंट से असेट खरीदो मत खरीदो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो इन्वेस्टमेंट कैश में हो इन काइंड हो कोई फर्क नहीं पड़ता। ओनर ने बिजनेस में गोल्ड लाया, क्या वो कैपिटल रहेगा? यस। ओनर का धंधे में जो कुछ इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेस्टमेंट को हम लोग क्या बोलेंगे? कैपिटल। जैसे अभी मैंने बाहर मस्त एक चाय की शॉप लगाई, यहाँ पे एकदम ये बाथरूम के बाजू में। वो चाय की शॉप लगाने के लिए मैंने एक पतीला लेके आया, ये पतीली की कीमत थी सौ रुपये। मैंने चाय पत्ती और शक्कर लेके आया, कुछ मटेरियल लेके आया, इसकी कीमत थी दो सौ रुपये। मैंने सोचा कि बच्चे सुबह सुबह आएंगे, उनके पास कहाँ छुट्टा रहेगा, तो उसके लिए धंधे में कैश होना चाहिए, तो मैंने पाँच सौ रुपये कैश बॉक्स में भी डाले मेरे जेब से, बरोबर है। अब बताओ, मैंने आज ही बिजनेस स्टार्ट किया, मेरा पहला दिन था, है ना, चाय की दुकान मेरी स्टार्ट की और मैंने पतीला लाया, मटेरियल लाया, ये इन कैश है या इन काइंड है? ये दोनों इन काइंड है, ये इन काइंड है, ये इन काइंड है, और ये क्या है? कैश। तो बताओ मेरा बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कितना हुआ? हंड्रेड, टू हंड्रेड और फाइव हंड्रेड, एट हंड्रेड, बस यही हो गया मेरा कैपिटल।
ओनर का धंधे में जो कुछ इन्वेस्टमेंट है वो इन्वेस्टमेंट इन कैश और इन काइंड कैसे भी हो सकता है। बराबर है, बात समझ में है सभी को? So investment by the owner in the business is called as capital. बराबर है क्या? अच्छा, ये इन्वेस्टमेंट जरूरी है क्या at the starting of the business ही होना चाहिए? नो, मैंने ऐसा लिखा है क्या investment by the owner in the business at the starting of business? No, ऐसा कुछ नहीं लिखा। ये इन्वेस्टमेंट कभी भी हो सकता है। मैंने चाय की दुकान यहाँ पे स्टार्ट की और दुकान स्टार्ट करके छह महीने हो गए। अब मैंने सोचा कि मुझे बड़े लेवल पे बिजनेस करना है, तो मैं एक पक्की दुकान यहाँ पे लेना चाहता हूँ थर्ड फ्लोर पे। तो मैंने मेरे जेब से और टेन लाख रुपी इन्वेस्ट किए बिजनेस में। अब बताओ मेरा कैपिटल बढ़ा या कम हुआ? बढ़ गया। तो ओनर धंधे में कभी भी पैसा इन्वेस्ट कर सकता है, whether at the starting of the business और during the life time of the business, कभी भी। इसलिए मैंने समय लिखा है क्या? मैंने बस इतना सेंटेंस लिखा, investment by the owner in the business is called as capital of the business, that's it. फिर वो इन्वेस्टमेंट बिजनेस स्टार्ट करने के समय हो, चाहे वो during the life of the business कभी भी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ओनर जब जब अपने जेब से बिजनेस में इन्वेस्ट करेगा, उस इन्वेस्टमेंट को हम लोग क्या बोल देंगे? कैपिटल। जहां जहां बिजनेस में ओनर का पर्सनल अपनी जेब से पैसा या पैसे की कीमत में कुछ आ रहा है, वो सब कैपिटल है। अब ध्यान से सुनना, मैंने बिजनेस स्टार्ट किया, मैंने बिजनेस में अपने जेब से कितना लगाया? आठ सौ रुपए। कैपिटल कितना हो गया? आठ सौ। और यहाँ पे ये, ये, ये अपने क्लासरूम के बाहर चाय की दुकान लगाई, चिराग सर विकास सर बाहर आए, मैंने बोला यार बिजनेस ठीक से नहीं चल रहा है, मुझे कुछ पैसे उधार दो। तो मैंने विकास चिराग सर से हजार हजार रुपए उधार लिए और वो भी बिजनेस में लगा दिया। अब ये हजार हजार दोनों से लिए, विकास सर और चिराग सर से, ये टू थाउजेंड रुपी क्या ये कैपिटल है क्या? नो, ये कैपिटल नहीं है। विकास सर चिराग सर ओनर है क्या चाय की दुकान के? नो, ओनर कौन है? मैं, बरोबर है। ये हजार हजार रुपए जो मैंने विकास सर चिराग सर से लिए, ये लायबिलिटी है। आपको कैपिटल और लायबिलिटी में फर्क समझ में आया ना? मैंने किसी थर्ड पार्टी से पैसे उधार लिए जो मुझे इन फ्यूचर लौटाना पड़ेगा, वो मेरी लायबिलिटी है। और ओनर ने जो बिजनेस में मनी और मनीज वर्थ में जो इन्वेस्ट किया वो क्या है? कैपिटल। चलो आगे, कैपिटल के बाद लिखो बेटा अगला टर्म ड्रॉइंग्स, फटाफट से लिखना। ड्रॉइंग क्या रहेगा? बोलो बोलो फटाफट से। बिल्कुल सही है। अमाउंट पर्सनल पर्पस के लिए ओनर ने बिजनेस से अगर कुछ विड्रॉ किया होगा तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? ड्राइंग। लिखो जल्दी से, withdrawal of the investment by the owner.
from the business for his, लड़की हुई तो हर, पर्सनल और हाउसहोल्ड और domestic purpose is called as drawing. Withdrawal of the investment by the owner from the business for his household, domestic or personal purpose. Owner ने बिजनेस से पर्सनल पर्पस के लिए अगर कुछ विड्रॉ किया होगा तो उस विड्रॉल को हम लोग क्या बोलेंगे? ड्राइंग। ओनर ने बिजनेस से पर्सनल पर्पस के लिए अगर कुछ विड्रॉ किया होगा तो उस विड्रॉल को क्या बोलेंगे? ड्राइंग्स। यस और नो? अच्छा, ये विड्रॉ जरूरी है कि हर बार मनी में होना चाहिए कि मनीज वर्थ में भी चलेगा? मेरी ग्रोसरी शॉप है, मेरी बीवी ने बोले बोला कि आते आते घर के लिए शक्कर लेके आना दो किलो, तो मैंने मेरे बिजनेस से शाम में दुकान बंद करते समय मेरे वर्कर को बोला दो किलो शक्कर दे, घर के लिए काम है। तो मेरा एम्प्लॉय मुझे बोल रहा है अच्छा सर आप पर्सनल पर्पस के लिए शक्कर लेके जा रहे हो दो किलो। बोला हाँ। बोले सर ये ड्राइंग रहेगा। बोला ठीक है। वो दो किलो शक्कर की कॉस्ट थी सौ रुपये, कॉस्ट कॉस्ट सेलिंग प्राइस नहीं। मैंने वो शक्कर कितने में लाया था? हंड्रेड में। तो वो हंड्रेड रुपी क्या हो जाएगा मेरा ड्राइंग। बट वो hundred rupee in the form of cash था या इन गुड्स था? गुड्स, काइंड। यस और नो? तो जरूरी नहीं है कि विड्रॉल हर बार कैश में रहेगा, विड्रॉल इन काइंड भी हो सकता है क्या? अब मान लो विकास ने एसी अपने घर पे बेडरूम में लगवा दिया, उसके घर का इंटीरियर का काम चल रहा है, उसने सोचा यहाँ पे चार एसी लगाए हुए, एक एसी का काम नहीं है, उसने प्रसाद को बोला ये एसी निकाल के अपने घर पे मेरे बेडरूम में लगवा दे, तो ये भी क्या हो जाएगा? ड्राइंग। बिजनेस पर्पस, बिजनेस में से अगर आप पर्सनल पर्पस के लिए कुछ भी विड्रॉ करते हो in the form of any asset और in the form of cash, in kind और इन कैश, अगर आप कुछ भी विड्रॉ कर रहे हो फॉर पर्सनल पर्पस तो वो क्या बन जाएगा? ड्राइंग। ये बात समझ में आ रही है कि सभी को? तो ड्राइंग यानी क्या रहेगा? Withdrawal of the investment by the owner from the business for his और हर पर्सनल हाउसहोल्ड और डोमेस्टिक, राइट। चलो आगे, ये समझ में आया बेटा सभी को? उसके बाद लिखो आगे डेटर्स, फटाफट से लिखो debtors, D E B T O R S, debtors. हर एक बच्चा यहाँ पे फेयर नोटबुक मेंटेन कर रहा है ऐसा मैं सोच रहा हूँ, राइट? मैं सही हूं ना? डेटर्स लिखो, person from whom, from whom amount is receivable, बराबर है। हर वो पार्टी या पर्सन जिससे इन फ्यूचर हमें कुछ लेना है, इन मनी और मनीज वर्थ, तो वो सब क्या बन जाएगा मेरे लिए? डेटर। मान लो इस बच्चे को मैंने पैसे उधार दिए पांच हजार रुपए, अब मुझे इससे वापस लेने हैं क्या? यस। कब देगी? फ्यूचर में, मैं भी कल, मैं भी परसों, मैं भी एक महीने बाद, मैं भी एक साल बाद डिसाइड कर लेंगे। तो ये क्या होगी मेरे लिए? डेटर। हर वो पार्टी या पर्सन जिससे मुझे इन फ्यूचर कुछ लेना है। मान लो मैंने इसको उधारी में माल बेचा, मेरा ग्रोसरी शॉप है, ये शॉप पे आई और ये किराना सामान भर के लेके गई थैली में और पांच हजार का बिल हो गया, ये बोली मैं पैसा बाद में दूंगी, तो ये भी क्या बन गई मेरी? डेटर। हर वो पार्टी या पर्सन जिससे मुझे इन फ्यूचर मनी और मनीज वर्थ में कुछ लेना है, बेटा लास्ट बेंच इधर ध्यान देना, हर वो पार्टी या पर्सन जिससे मुझे इन फ्यूचर मनी और मनीज वर्थ में कुछ लेना है। बच्चों मुझे एक बात बताओ, आप लोगों को डेली ऐसा याद दिलवाना पड़ेगा कि आपका एग्जीक्यूटिव है। आप चलती क्लास में इधर उधर मत देखो, काफी बार बच्चे इधर उधर देखते रहते हैं, उनका ध्यान नहीं रहता। मैं मानता हूँ सुबह सुबह नींद में से उठ के आए थोड़ी बहुत तकलीफ हो जाती है, बट आप आदत लगाओ। अगर आपका ध्यान इधर उधर चला गया, ये डेटर क्या रहता है अगर नहीं समझ में आया ना, तो आप लोग आगे जाके शेयर कैपिटल में जब मैं फॉरफीचर की एंट्रीज पास करूंगा तो उस समय अमाउंट रिसीवेबल होती है और वो सामने वाला मूर्ख आदमी पैसा नहीं देता, इसीलिए कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उसके शेयर क्या कर लेते हैं, जब्त कर लेते हैं। वो सामने वाला इंसान जिससे पैसे लेने वो हमारा क्या बन जाता है, डेटर। तो डेटर से रिलेटेड रूल हम लोग वहां पे यूज करेंगे। बट किसी बच्चे ने डेटर क्या होता है यहीं पे ध्यान नहीं दिया तो फॉरफीचर की एंट्री आएगी क्या? और फॉरफीचर की एंट्री नहीं आई तो गलती किसकी? समझ में आया क्या? तो इसलिए मैं बोल रहा हूं आप थोड़ा सा ध्यान दो। अगर आपने स्टार्टिंग में ध्यान दे दिया ना, उसके बाद सब रॉकेट सिंह हो आप, फिर आपको तकलीफ नहीं आएगी एंट्रीज में। यही है accounting में डेबिट क्रेडिट और कैलकुलेशन के अलावा कुछ है क्या? डेबिट क्रेडिट है और कैलकुलेशन है, कोई इसमें डेरिवेटिव इंटीग्रेशन थोड़ी है आप लोगों को, बहुत इजी है। और आप लोगों का सिलेबस बहुत चिंदी सिलेबस है एग्जीक्यूटिव का अकाउंट्स का, बहुत इजी है। ऐसा समझो कि ये आप लोगों के लिए जैसे वो डूबते हुए को तिनके का सहारा रहता है ना, तो आप लोगों के लिए डूबते हुए को क्या बोलते हैं, जहाज का सहारा ही। मतलब बहुत अच्छी चीज है कि आपको एक सब्जेक्ट ऐसा दिया है। तो ये स्कोरिंग वाला सब्जेक्ट है, इसमें अगर आप ध्यान नहीं दोगे ना तो मुश्किल हो जाएगी। थोड़ा सा ध्यान दो सब लोग, आ जाओ। तो person from whom amount is receivable, ये क्या हो गया, डेटर। बाहुबली ने कटप्पा को उधारी में माल बेचा, कटप्पा से पैसे लेना बाकी है, तो कटप्पा इज माय डेटर। और बाहुबली क्या बन जाएगा कटप्पा के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्रेडिटर। तो लिखो अगला, creditors, person to whom amount is, फटाफट से लिखो, amount is payable, person to whom amount is payable, बरोबर। उसके बाद लिखो आगे, इनकम Are the operating receipts of the business. ये आपको किसी को वापस नहीं करना है, ये आपका ही है। सर एग्जाम्पल इसके काफी सारे हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल जो सबको पसंद आता है, सेल। आप भी आगे जाके धंधा करोगे, बिजनेस करोगे, तो आपको सबसे ज्यादा प्यार किस चीज से रहेगा? सेल से। इसलिए तो हर कोई शाहरुख सलमान को बुलवाता है ताकि सेल बढ़े अपने प्रोडक्ट का। यस और नो? सेल कोई ऐसा है कि जिसको सेल पसंद नहीं है? सबको सेल पसंद है अगर आप बिजनेस ओनर हो तो, है ना। विकास को भी पसंद है, मुझे पसंद है, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट सेल होना चाहिए। रिलायंस की अगर मैं बात करूँ तो मुकेश भाई अंबानी सोचेंगे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट उनके सेल होने चाहिए, चाहे वो इलेक्ट्रिक हो, चाहे वो रिलायंस फ्रेश हो, चाहे रिलायंस ज्वेल हो, चाहे रिलायंस में कोई रियल एस्टेट की बात हो, हर किसी को क्या पसंद है? सेल। तो sale is the best example of income, बरोबर है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है सेल के अलावा। इंटरेस्ट मिल रहा है, इंटरेस्ट रिसीव्ड, ये भी इनकम है क्या? इंटरेस्ट रिसीव्ड, कमीशन मिल रहा है, कमीशन रिसीव्ड, उसके बाद डिस्काउंट मिल रहा है, डिस्काउंट रिसीव्ड, रेंट मिल रहा है, रेंट रिसीव्ड, है ना। सर मिल रहा है, मिल रहा है क्यों बोल रहे हो बार बार? यही अगर मिलने की जगह अगर मैं दे रहा हूं ना तो एक खर्चा बन जाएगा। रेंट अगर दे रहा हूं तो खर्चा, रेंट मिल रहा है तो इनकम, कमीशन दे रहा हूं तो खर्चा, कमीशन मिल रहा है तो इनकम, डिस्काउंट दे रहा हूं तो खर्चा, डिस्काउंट मिल रहा है तो इनकम। यस और नो, एक्सेट्रा। उसके बाद इनकम के बाद लिखो एक्सपेंस। लिखा बेटा सभी ने? लिखा बेटा एक्सपेंस। एक्सपेंस के एग्जाम्पल लिख लो। अच्छा, एक्सपेंस के पहले ऐसा उसका मीनिंग लिख लो, are the operating payments of the business. या फिर एक सेंटेंस में अगर आसान भाषा में बोलना है तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूं, है ना, are the payments incurred for smooth operation of the business. Business को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए जो भी मैं पेमेंट करता हूं या जो भी पेमेंट मैं इनकर कर रहा हूं वो सब क्या है मेरे लिए? खर्चे।
जैसे ये बिजनेस को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस, प्रसाद की सैलरी एक्सपेंस, बराबर है क्या? यस और नो? पीएमसी टैक्स एक्सपेंस, अगर ये क्लासरूम किराए का होगा तो रेंट एक्सपेंस, ये लेबर को वेजेस दे रहा हूँ एक्सपेंस। बिजनेस को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए मैं जो भी पेमेंट करता हूँ वो सब क्या हो गया मेरे लिए? एक्सपेंस। एक्सपेंस यानी खर्चे। आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपेंस क्या बताओ मुझे जरा। मेस, रूम का रेंट है ना, और coaching fees, transport, tea coffee refreshment expense, हाँ, और स्टेशनरी, और लाइब्रेरी फीस, और अरे जो दिल में आ रहा है फटाफट बोलो ना। आप सोच सोच के बोल रहे हैं सर अब गलती से कुछ और खर्चे ना निकल जाए। अरे बोलो, हाँ, एक्सेट्रा। तो सही बोला आप लोगों ने। आ जाओ लिखो, तो एक्सपेंस के एग्जाम्पल लिखो। सैलरी दे रहा हूं expense, printing stationery, printing and stationery expense, rent अगर मैं दे रहा हूं तो एक्सपेंस, इंटरेस्ट अगर मैं दे रहा हूं तो एक्सपेंस, डिस्काउंट अगर मैं दे रहा हूं तो डिस्काउंट अलाउड, कस्टमर को डिस्काउंट अलाउ करते हैं ना, एक्सपेंस, बराबर है। वेजेस अगर दे रहा हूं तो एक्सपेंस, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस एक्सपेंस, ठीक है। बिजनेस के स्मूथ ऑपरेशंस के लिए, बिजनेस के स्मूथ ऑपरेशंस के लिए हम लोग जो भी पेमेंट करते हैं उन सबको हम लोग क्या बोलेंगे? एक्सपेंस। संचय कुछ भी बोलता है भाई। चलो आ जाओ, ध्यान देना। अच्छा एक और खास बात बता दूं क्या, एक्सपेंस का हमें इमीडिएट बेनिफिट मिल जाता है, ऐसा लिख लो, एक वर्ड लिख लो बस, इमीडिएट बेनिफिट। सर ये ऐसा क्यों बोला आपने? ये लिख लो फिर मैं बताता हूँ। एक्सपेंस का बेनिफिट हमें इमीडिएट मिल जाता है। सर बेनिफिट की बात कहां से आई? अरे बाबा असेट है तो बेनिफिट कब मिलेगा? फ्यूचर में भी। एक्सपेंस है तो बेनिफिट कब मिलेगा? इमीडिएट। और लॉस है तो बेनिफिट कब मिलेगा? कभी नहीं।
एसेट, एक्सपेंस और लॉस, ये तीनों टर्म एक दूसरे से कनेक्टेड है, तीनों में आउटफ्लो हो रहा है। जैसे ध्यान से सुनना, ये मैंने टेन थाउजेंड रुपीज पे किया और उससे मैंने फर्नीचर लेके आया, बरोबर है? टेन थाउजेंड पे किया है, फर्नीचर लेके आया, बोलो फर्नीचर क्या है? एसेट। एग्जाम्पल नंबर टू, मैंने मैडम को टेन थाउजेंड का पेमेंट किया, ये मेरे यहाँ पे आर्टिकलशिप ज्वाइन की और इसको मैं टेन थाउजेंड का पेमेंट कर रहा हूँ मंथली स्टाइपेंड। यहाँ पे भी टेन थाउजेंड का आउटफ्लो हुआ, ये क्या हुआ मेरे लिए? स्टाइपेंड, सैलरी, वेजेस जो भी है, क्या है? एक्सपेंस। या फिर ये मेरे यहाँ पे कैशियर है और ये दस हजार रुपये कैश लेकर के भाग गई, ये क्या हुआ? लॉस। तीनों केस में दस हजार जा रहे हैं, दस हजार गए, क्या बना? एसेट। बेनिफिट फ्यूचर में भी, इसको मैंने जनवरी मंथ की सैलरी दिया तो ये कौन से मंथ में काम करेगी? सिर्फ जनवरी में। ये फ्यूचर में काम करेगी? फेब मार्च में काम करेगी? अप्रैल में काम करेगी? नो। तो इसीलिए जब कभी भी आप किसी को पेमेंट करते हो और उस पेमेंट का आपको इमीडिएट बेनिफिट मिलता है, उससे आपको फ्यूचर में बेनिफिट नहीं मिल रहा है। मैंने इसको जनवरी का पेमेंट किया तो ये जनवरी में ही काम करेगी, फेब मार्च का नहीं है। लेकिन मैंने जनवरी में ये फर्नीचर खरीदा तो फरवरी में फर्नीचर ऐसा बोलेगा क्या नहीं अब मैं यहां से उठ के जा रहा हूं और पेमेंट करो मेरे मालिक को? नो। एक बार आपने पेमेंट कर दिया, बेनिफिट फ्यूचर में भी, जा तू असेट है। पेमेंट कर दिया, उसी पीरियड में बेनिफिट मिलेगा जिस पीरियड का पेमेंट किया, जा तू एक्सपेंस है। लेकिन यहां पे तीसरे केस में पेमेंट हो गया या आउटफ्लो हो गया, आउटफ्लो हो गया ना, लेकिन बेनिफिट मिलेगा क्या? नो। तो क्या हो गया? लॉस ड्यू टू थेफ्ट। कुछ बात समझ में आई? तो बेनिफिट फ्यूचर में भी, तो वो रिसोर्स क्या बन जाएगा? एसेट। बेनिफिट इमीडिएट, तो वो पेमेंट क्या बन जाएगा? एक्सपेंस। बेनिफिट कभी नहीं, तो वो आउटफ्लो जो हुआ वो क्या बन जाएगा? लॉस। कुछ बात समझ में आ रही? उसके बाद <clears throat> नाइन नंबर लिखो, इनकम हो गया, एक्सपेंस हो गया, लॉसेस लिखो, पेमेंट्स और आउटफ्लो बट नो बेनिफिट, क्या हो गया? लॉस। पेमेंट या आउटफ्लो तो हो गया बट कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है, क्या हो गया? लॉस। एग्जाम्पल लिख लो इसके, loss due to fire, loss due to earthquake, loss due to theft. Loss due to fire, fire, loss due to earthquake, loss due to theft. Done, लिखा सभी ने? Loss due to fire, loss due to theft, loss due to earthquake etcetera. उसके बाद लिख लो गेन्स, ऐसा लिख लो, रिसीट विदाउट हार्डवर्क, बैठे बिठाए बगैर मेहनत के अगर आपको कुछ मिल रहा है तो वो क्या हो गया, गेन। वैसे गेन और इनकम की accounting बिल्कुल सेम है, मेहनत करके जो मिलती है वो इनकम, बगैर मेहनत के जो मिला वो गेन। बैठे बिठाए प्रॉपर्टी के भाव बढ़ गए, गेन। लॉटरी लग गई, गेन। सट्टे में पैसा लगाया, जीत गए, गेन। बट काफी बार क्या होता है, काफी किताबों में गेन को इनकम ट्रीट करते हैं, इनकम को गेन लिखते हैं, बट दोनों का एक हेयरलाइन डिफरेंस समझ में आया सभी को। विदाउट हार्डवर्क जो मिल रहा है वो गेन, मेहनत करने के बाद जो मिल रहा है वो इनकम। तो टोटल कितनी टर्म्स समझ में आ गई आपको? दस। कल मैंने बताया था ना टोटल हम कितनी टर्म्स समझेंगे पहले दस, और ये टर्म्स समझने के बाद हम लोग accounting स्टार्ट कर देंगे। दस बारह टर्म्स और भी है, वो आगे समय समय पे बताऊंगा, बट एटलीस्ट accounting स्टार्ट करने के लिए काफी है। कौन कौन सी दस टर्म हो गई मुझे कोई बताएगा क्या? एसेट्स, लायबिलिटीज, ओके, ड्राइंग भी लिखा है क्या आपने? डेटर्स लिखे है क्या? एक्सपेंस लिखे है क्या आपने? लॉसेस लिखे है क्या? बाद में ये असेट के अपोजिट लायबिलिटीज है क्या? ड्राइंग के अपोजिट कैपिटल है क्या? डेटर्स के अपोजिट, एक्सपेंस के अपोजिट और लॉसेस के अपोजिट गेन्स और प्रॉफिट। ये सारी टर्म्स आ गई आपको, यही हमने पढ़ी ना लास्ट लेक्चर में और आज के स्टार्टिंग के फर्स्ट हाफ में। तो टोटल टेन टर्म्स हो गए। ऊपर में पांच लिखी, asset, drawing, debtors, expense, losses, और एसेट के opposite liability, capital, creditors, income and gain. तो कौन कौन सी टेन टर्म्स है मुझे बता दो एक बार। Assets, drawing, debtors, expense and losses. And asset के अपोजिट लायबिलिटी, ड्राइंग के अपोजिट कैपिटल, डेटर्स के अपोजिट, एक्सपेंस के अपोजिट एंड लॉसेस के अपोजिट लायबिलिटी के अपोजिट क्रेडिटर, इनकम, गेन। बोलो एक बार, creditor, income, gains, very good. तो कौन कौन सी पांच टर्म है? Liabilities, capital, creditors, income and gain. और ऊपर में पांच कौन सी है? हम्म, ठीक है, अभी ध्यान से सुन। ये टोटल हमने टेन टर्म्स अच्छे से समझ ली। आपको एक चीज बताऊं, accounting की दुनिया में ये ही दस हेड्स है अकाउंट्स के, इससे बाहर और कोई अकाउंट बनता ही नहीं है। आप कोई भी अकाउंट का नाम लो, जैसे कैश कहाँ पे आएगा? एसेट में। ओनर ने बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट किए, कैपिटल। मैंने राम से पैसे उधार लिए, राम कौन है? क्रेडिटर। मैंने श्याम को पैसे उधार दिए, श्याम कौन है? डेटर। मैंने एम्प्लॉय को सैलरी दी।
एम्प्लॉय कैश चोरी करके भाग गया, आग लग गई, भूकंप आ गया, समझ में आया, लॉटरी लग गई, माल बेचा, इंटरेस्ट मिल रहा है, रेंट मिल रहा है, कमीशन मिल रहा है, रॉयल्टी मिल रही है। कुछ समझ में आया सभी को? बैंक से लोन लिया, जिस बैंक से लोन लिया वो बैंक, लोन, जिससे लोन लिया वो इंसान। बात समझ में आए? आप कोई भी अकाउंट का नाम बोलो वो सब यहीं पे आएगा। Bad debt, bad debt loss, provision for bad debt liability. तो प्रोविजन लायबिलिटी कैसी हुई? जब भी आप किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए प्रोविजन क्रिएट करते हो या रिजर्व बनाते हो, जब भी आप किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए प्रोविजन क्रिएट करते हो या रिजर्व बनाते हो, तो वो प्रोविजन या रिजर्व आप लोगों के लिए क्या रहेगा? लायबिलिटी। सर ये कैसे? जैसे मान लो आप यहाँ पे पुणे में अगर कोई बच्चा है, दगड़ू सेठ हलवाई गणपति ट्रस्ट मंदिर मालूम है ना सभी को, दगड़ू सेठ हलवाई गणपति मंदिर, या किसी भी मंदिर का अगर कंस्ट्रक्शन शुरू है तो वहाँ पे वो आपसे बोलते हैं ना कि मंदिर के कंस्ट्रक्शन के लिए आप प्लीज़ डोनेट करो। तो आपने मान लो मंदिर के कंस्ट्रक्शन के लिए दस हज़ार रुपये डोनेट किया, आपने उससे कंस्ट्रक्शन के लिए डोनेट किया, इसकी पावती, इसकी रिसीट ली उससे। तो जो भी कलेक्टिंग एजेंसी है या फिर जो मंदिर का मैनेजमेंट है, उन्होंने वो टेन थाउजेंड रुपी किस पर्पस के लिए लिए? कंस्ट्रक्शन के लिए। तो जब भी आप किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए फंड इकट्ठा करते हो या जब भी किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए आप आपके प्रॉफिट से पैसे साइड में निकाल के रखते हो, तो वो एक प्रकार से आपकी क्या है? लायबिलिटी। वो एक मुझसे शादी करोगी मूवी है सलमान खान का और अक्षय कुमार का, उसमें भी देखो सलमान खान पिगी बैंक बनाता है, गुल्लक बना के रखता है ना, प्रियंका चोपड़ा, अक्षय कुमार, सलमान खान, बहुत पहले एक मूवी आई थी, सलमान खान का वो पिगी बैंक बना के रखता है माँ की आंखों के ऑपरेशन के लिए, बहन की शादी के लिए, रानी के लिए, रानी मतलब प्रियंका चोपड़ा। तो तीन पिगी बैंक बनाए थे और उसमें पैसे इकट्ठा करता है हर दिन, मतलब वो फंड बना रहा है, वो रिजर्व इकट्ठा कर रहा है, अपने कमाए हुए पैसे में से हर बार थोड़ा थोड़ा पैसा साइड में निकाल के रख रहा है। कुछ बात समझ में आ रही? तो यही तो प्रोविजन है, ये रिजर्व है। तो प्रोविजन रिजर्व में फर्क क्या है? जब कभी भी आप नॉन पर्पस के लिए पैसा साइड में निकालते हो तो वो प्रोविजन हो गया, और जब कभी भी पर्पस अननोन होता है तो वो रिजर्व हो गया। एक माँ अपनी बेटी को बोलती है कि तू तेरे पर्स में अंदर हजार रुपए हमेशा रहने दिया कर। बेटी मम्मी को पूछती है कि किस पर्पस के लिए रखना है पैसे? मम्मा बोलती पता नहीं कब रात बेरात कुछ प्रॉब्लम आ जाए, कहीं तू फंस जाए तो हजार रुपए होने चाहिए ना, तो पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ जाए, तो वो हजार रुपए आपने जो अंदर के जेब में रखे वो क्या है? रिजर्व।
और आपके पापा ने आपको बोला कि हर महीने के महीने पैसे सेव कर, हर महीने के महीने पैसे सेव कर। आपकी जॉब लग गई, लाख रुपए महीने की जॉब है, आपके पापा ने बोला हर महीने के महीने पैसे सेव कर और आप पचास पचास हजार रुपए पर मंथ हर महीने फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड आप सेव कर रहे हो। आपने पापा से पूछा किस पर्पस के लिए, पापा ने बोला कि आगे तेरी शादी होने वाली है तो उसके लिए पचास लाख रुपए मैं इकट्ठा करूंगा, छह लाख तू इकट्ठा कर ले एक साल में, पचास हजार रुपए पर मंथ। तो आपको यहाँ पे पर्पस पता है कि किस पर्पस के लिए आप पैसे साइड में निकाल रहे हो, शादी के लिए। तो ये क्या हो गया, प्रोविजन फॉर शादी, provision for depreciation, provision for doubtful debt, provision for bad debt. समझ में आ रहा है कि सभी को? जब भी आप स्पेसिफिक पर्पस के लिए फंड साइड में निकालते हो तो वो हो गया प्रोविजन, आपको पर्पस पता है। और जब पर्पस पता नहीं तो वो क्या हो गया, रिजर्व। छोड़ो ना, आपने पैसा साइड में निकाला किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, मतलब आप वो पैसा कोई और पर्पस के लिए खर्च नहीं कर सकते, ये आपकी जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी मतलब लायबिलिटी। इसीलिए तो मैंने आपको बता दिया प्रोविजन क्या हो गया, रिजर्व क्या हो गया। कुछ बात समझ में आ रही क्या? You name it and we have it. आप मुझे अकाउंट का नाम बताओ, मैं बताता हूँ कौन से कैटेगरी में आएगा। ठीक है, मतलब सारे अकाउंट्स के नाम आपको समझ में आए। एक बार cash, car, computer, furniture, land, building, asset. Owner ने पर्सनल पर्पस के लिए विड्रॉ किया, किसी पार्टी या पर्सन से पैसे लेना है, बिजनेस के लिए पेमेंट कर रहा हूं, आउटफ्लो हो गया लेकिन कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है, मुझे किसी को वापस करना है, ओनर ने बिजनेस में इन्वेस्ट किया, जिस किसी को पैसे वापस करना है, बिजनेस में इनकम हो रही है, इनकम या फिर बिजनेस में कोई रिसीट है जो मुझे किसी को वापस नहीं करना है, है ना। अगर ऐसी कोई रिसीट है जो मुझे वापस करना है तो वो इनकम नहीं है। समझ में आया ना सभी को? ऐसा कोई रिसीट जो मुझे किसी को वापस करना है, लायबिलिटी, या ऐसी कोई रिसीट है जो मुझे किसी को वापस नहीं करना है, जो मेरी है, वो क्या होगी मेरे लिए, इनकम। विदाउट हार्डवर्क बैठे बैठे लॉटरी लग गई, प्रॉपर्टी के रेट बढ़ गए, गेन। अब अच्छे से ध्यान से सुन। अब होता क्या है accounting में, देखो बेटा, आप accounting में किसकी accounting करते हो, व्यवहार की। सब लोग अब दो पांच मिनट के लिए अच्छे से ध्यान देना। ये हर एक टर्म का मतलब समझ में आया क्या, तो ही हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। कोई ऑनलाइन वाला बच्चा, sir rent is also received with any effect, it should be gain और इनकम। ओके, मैंने थोड़ी देर पहले शायद बताया था, काफी सारी किताबों में गेन और इनकम को सेम ट्रीट करते हैं। अब कुछ बच्चे ऐसा बोलेंगे कि सर रेंट तो बगैर मेहनत के मिल रहा है तो वो गेन हो गया, ठीक है गेन ट्रीट कर लो। कोई ऐसा बोलेगा कि सर रेंट के लिए प्रॉपर्टी पहले खरीदना पड़ा, हमें मेहनत करना पड़ा, बगैर प्रॉपर्टी खरीदे रेंट देगा क्या कोई? कोई बोलेगा नहीं नहीं सर रेंट इनकम है, ठीक है इनकम ट्रीट कर लो।
दोनों का accounting इफेक्ट वन लाख परसेंट क्या है? सेम। समझ में आ रहा है क्या? इसलिए मैंने पढ़ाते समय बता दिया था, काफी कुछ किताबों में इनकम और गेन को सेम ही ट्रीट करते हैं, बट मैंने दोनों का एक हेयर लाइन डिफरेंस बताया, बाकी और कोई उसमें ज्यादा दिमाग लगाने वाली बात नहीं है। आ जाओ, ये सारी टर्म्स का मतलब समझ में आया इन सभी को? और कोई प्यारा बच्चा एक आधा ऑनलाइन ऑफलाइन वाला बच्चा कहीं किसी को कुछ डाउट है तो प्लीज एक बार पूछ लेना। अदिति, ओके डन। देखो ध्यान देना, ये सारी टर्म्स का मतलब समझ में आया ना? अब मैं accounting कर रहा हूं, आप accounting किसकी करते हो? फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की। ये लिखा क्या आपने ऐसा? ये ऐसे लिख लो, टेन के टेन टर्म्स ऐसे लिखो। ये इसके बाद में आप बस ये ऐसे लिख दो और राइट साइड में जगह छोड़ देना। ये देखो, ये यहां जगह छोड़ देना इतनी, ये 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 दो मैंने रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाए उतनी। <clears throat> और ऊपर के पांच आइटम भी अगर आपको याद रह गए ना तो नीचे के पांच अपने आप याद हो जाएंगे। ऊपर के पांच के अपोजिट ही है ना नीचे के पांच। ऊपर में क्या है? Asset drawing debtors expense losses, बरोबर। नीचे में एसेट के अपोजिट लायबिलिटी, ड्राइंग के अपोजिट कैपिटल, डेटर्स के अपोजिट क्रेडिटर्स, एक्सपेंस के अपोजिट इनकम, लॉसेस के अपोजिट गेन, खत्म। कुछ था क्या? बोलते आएंगे ना सभी को? ये टेन के टेन टर्म्स बोलते आएगी? मैं अगर पूछूं तो बोलते आएगी पक्का? तो मैं पूछता हूं अभी। यही है accounting में, बस इसके साथ खेलना आ गया तो सारे टॉपिक की accounting आ जाएगी, और ये नहीं आया तो फिर कुछ भी नहीं आएगा आगे। इसलिए अभी अगर डाउट है दस बार आप पूछ सकते हो, ठीक है। मैंने अभी तक रूल नहीं बताया बेटा, एक बार बोलो तो सब लोग, हाँ एक साथ। एसेट्स ड्राइंग, स्पीड में, स्पीड में, asset drawing, debtors, expense, losses, liabilities, capital, creditors, income और गेन। बस याद रहेगा ना? मैं अब थोड़ी देर बाद आपको पूछूंगा अभी, ठीक है, अभी ध्यान देना। अब हम लोग accounting किसकी करते हैं, ये लिखा है सभी ने। ये देखो, ये दो पार्टी है, दोनों के बीच में क्या हो रहा है? ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन यानी क्या हो रहा है? लेन देन। ये अगर आप इसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो ये ले रहा है, देखो लेन, और ये कुछ ना कुछ दे रहा है, बरोबर है। तो व्यवहार यानी यही होता है ना, इस, इस, इसके अलावा और कुछ होता है क्या व्यवहार में? दुनिया में इसके अलावा प्यार होता है, माँ का प्यार, वहां पे लेन देन नहीं है, वहां पे सिर्फ माँ की तरफ से आपको मिलता है, आपको देना है क्या बदले में? माँ का प्यार अगर छोड़ दिया तो सारी दुनिया में हर चीज व्यवहार है।
और मेरे पापा से भी मैंने व्यवहार ही सीखा है। मेरे पापा भी क्या बोलते हैं कि तुझे अगर पैसों की जरूरत है तो तू मुझे उस समय बोलना, तब तक खाली फुकट यहाँ पे हाथ फैलाने के लिए नहीं आना है मेरे सामने। समझ में आया क्या? पापा बोलते तुमको पढ़ा दिया, CA CS करवा दिया, अब तुम तुम्हारा कमाओ। मैंने बोला पापा मैं लोन ले रहा हूँ। हाँ तो ठीक है, अच्छी बात है, ले, गारंटर में मेरा नाम मत लिखना बोले सिर्फ। सही था उनका, उनकी जगह पे। बाकी माँ का प्यार अगर छोड़ दिया तो बाकी हर जगह व्यवहार है। और व्यवहार यानी क्या? लेन देन। लेन देन के अलावा और कोई तीसरी चीज है क्या बता दो। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन मतलब जहां पे लेन देन हो रहा है वही ना। कितनी चीजें बताओ, कितनी चीजें लेन देन? दो, लेन देन। इसके अलावा और कोई तीसरा है क्या? बस इसीलिए accounting में डबल एंट्री सिस्टम। लेन देन के अलावा और कुछ तीसरा होता ना तो ट्रिपल एंट्री सिस्टम होता। व्यवहार में बस दो ही पहलू होते हैं, दो अप्रोच होते हैं, दो एस्पेक्ट होते हैं, दो नजरिए होते हैं। वही दो पहलू, दो एस्पेक्ट, दो नजरिए, दो अप्रोच, यही है वो दो। ड्यूअल एस्पेक्ट सुना होगा ना बचपन में, dual aspect, double entry system, ये तो सुना होगा। accounting में दो इफेक्ट होते हैं, यही है वो दो, लेन देन, बरोबर है क्या? डेबिट क्रेडिट। अब आपका बोलना है कि सर ये लेन देन में डेबिट क्या है और क्रेडिट क्या है? डेबिट क्रेडिट ये सब्जेक्टिव टर्म है। बोलो बोलो क्या है ये? सब्जेक्टिव। समय के अनुसार डेबिट क्रेडिट का मीनिंग चेंज होता है। मैं बताऊंगा अभी पांच मिनट बाद इस सेंटेंस को मैं क्लैरिफाई कर दूंगा। ये बात समझ में आ रही है? तो ट्रांजैक्शन में लेन देन होता है, बस इसी लेन देन का हम लोगों को क्या रखना है? हिसाब किताब रखना है। अब ये ट्रांजैक्शन कंपनी का भी हो सकता है, सोल प्रोप्राइटरी फर्म का भी हो सकता है, पार्टनरशिप फर्म का भी हो सकता है, एनपीओ का भी हो सकता है, बैंकिंग इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का भी हो सकता है। यस और नो? चलो अभी ध्यान से सुनना। अब accounting वैसे देखा जाए तो भारत में 1200 सेंचुरी से, चाणक्य के समय से, उससे भी पहले से। बट हम लोग कौन सी सिस्टम फॉलो करते हैं मालूम है क्या? इंग्लिश सिस्टम। कौन सा बताओ? इंग्लिश सिस्टम। जो किसने दिया था, जो किसने इजाद किया था? ल्यूका डी बार्गो पैसियोली, बराबर है क्या? ये भाई साहब ने 1494 में डबल एंट्री सिस्टम को लिखा था और इसका यूज करना स्टार्ट कर दिया था। तो ये फादर ऑफ अकाउंट्स बन गए। और तब से नवंबर मंथ में मेरे ख्याल से कोई तो एक डे आता है, 14 नवंबर है, 12 नवंबर है, जो accounting डे के नाम से जाना जाता है, बराबर है। 11th 12th के अंदर में होगा। आपके एग्जीक्यूटिव के सिलेबस में ऐसा कभी नहीं पूछेंगे कि बताओ accounting का डे कौन सा है। बस ये ध्यान रखना फादर ऑफ अकाउंट्स कौन है, लूका डी बार्गो पैसियोली। बट इसके पहले क्या भारत में accounting नहीं होती थी क्या? होती थी, बट वो महाजनी पद्धति से होती थी। कौन सी पद्धत? महाजनी पद्धत।
जमा नावे है ना, महाजनी पद्धत है, उससे accounting होती थी। देसी नामा, क्या बोलते थे उसको? देशी नामा, बरोबर है। बट हम लोग यहाँ पे कौन सी सिस्टम फॉलो करते हैं? English method. इंग्लिश में भी दो है, एक डबल एंट्री और एक सिंगल एंट्री। जैसे अगर मैं बात करूं accounting की, अगर मैं बात करूं तो इंडियन सिस्टम भी है और फॉरेन सिस्टम। फॉरेन में दो है, फॉरेन सिस्टम को ही इंग्लिश सिस्टम कहते हैं। इसमें दो कौन से बताओ? डबल एंट्री और सिंगल एंट्री। बताओ, आपको इंडियन सिस्टम पढ़ना है? नो। आपको सिंगल एंट्री पढ़ना है? नो। आपको कौन सा सिस्टम पढ़ना है accounting का? डबल। डबल एंट्री मतलब क्या होता है? ध्यान से सुनना, ट्रांजैक्शन के ट्रांजैक्शन के दोनों पहलू को रिकॉर्ड करना है। अब इसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हो गया? लेन। इसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हो गया? समझ में आए? डबल एंट्री सिस्टम मतलब ट्रांजैक्शन के दोनों पहलू को, ए मुन्ना प्लीज ध्यान देना उधर में, आपस में मत बात करो। ट्रांजैक्शन के दोनों पहलू को रिकॉर्ड करना है, यस और नो। दोनों भी एस्पेक्ट को रिकॉर्ड करना है, दोनों नजरिए को रिकॉर्ड करना है, दोनों अप्रोच को रिकॉर्ड करना है। कौन से दो अप्रोच है? लेन देन। यही अप्रोच को हम लोग डेबिट एंड क्रेडिट अप्रोच कहते हैं। ये सिस्टम किसने बताया बताओ? ये सिस्टम किसने बताया? ल्यूका डी बार्गो पैसियोली, बरोबर है क्या? कब आया था, कब बताए थे? इन द ईयर 1494, बरोबर है। अब ध्यान से सुनना, इन्होंने क्या बोला था, देखो बेटा ध्यान से सुनना। इन्होंने बताया था कि आप जब भी ट्रांजैक्शन के दोनों पहलू को रिकॉर्ड करते हो, ये हिस्ट्री है, बस ये देख लो और देखने के बाद स्माइल देना और इसको भूल जाना। मैं आपको करना क्या है एकदम शॉर्टकट तरीके से बताऊंगा। सर फिर डायरेक्टली शॉर्टकट तरीका बता दो। डायरेक्ट बता दिया तो कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं जिनको कुछ चीजें एक्स्ट्रा जानने की इच्छा रहती है, वो उनका मूड ऑफ हो जाता है। इसलिए बस ये देख लो, ये पेपर में नहीं आने वाला है, बस मैं आपको थोड़ा सा इतिहास बता रहा हूँ accounting सब्जेक्ट का कि कैसे आया था। तो ल्यूका डी बार्गो पैसियोली क्या साहब क्या करते थे, जब भी कोई एसेट्स, हाँ बोलो बेटा, जब भी कोई एसेट्स या डेटर्स या एक्सपेंस या लॉसेस अगर इंक्रीज होते थे ना, तो वो कहां लिखते थे मालूम है क्या? लेफ्ट साइड में। सब लोग साथ में रहना। ल्यूका डी बार्गो पैसियोली जो कि फादर ऑफ अकाउंट्स थे, जब भी कोई एसेट, एक्सपेंस, लॉसेस या डेटर्स इस कैटेगरी का कोई अकाउंट अगर इंक्रीज होता तो कहां पे लिखते थे? लेफ्ट में। सर लेफ्ट में क्यों लिखा मुझे नहीं मालूम, हो सकता है उस समय उनका लेफ्ट में लिख के लिखने का मूड हुआ होगा, तो तब से उन्होंने रूल बनाया कि अगर एसेट, एक्सपेंस, डेटर्स, लॉसेस बढ़ रहे तो मैं कहां लिखूंगा? लेफ्ट में।
अपोजिट अगर कम होगा तो कहां लिखेंगे? दोनों एक साइड में तो नहीं लिखेंगे ना। सर अगर मैं इस रूल को उल्टा कर दूं तो क्या मेरी accounting का आंसर सही आएगा? बिल्कुल सही आएगा। फिर आपने वही रूल फॉलो करना है, बस इतना है कि पेपर में नंबर नहीं मिलेंगे, आंसर सही आएगा बट आपकी प्रोसेस गलत हो गई ना, तो उससे नंबर नहीं मिलेंगे, बरोबर है। फादर ऑफ अकाउंट्स ने, पप्पा ने बोला ना कि इधर से लिखने का, तो उन्होंने क्या किया, लेफ्ट में लिखना शुरू किया। इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है। जैसे ना कुछ लोग बोलते कि सर लेफ्ट साइड से चलना चाहिए, ये ना, जाना है तो लेफ्ट साइड में, आना है तो राइट में। हर कोई अपने अलग अलग लॉजिक देते हैं, समझ में आया क्या? अब अगर ये लेफ्ट वाला लॉजिक सही रहता था तो फिर दुबई में, यूएस में तो राइट साइड से जाना है और आना लेफ्ट साइड से, वो भी सही है, हम भी सही है। बस एक बार जो रूल फॉलो हो रहा है, जो कस्टम, कन्वेंशन, चाली रीति, रूढ़ी परंपराएं जो चल रही है, बस वो चल रही है। समझ में आया क्या सभी को? ऐसा कोई मैथमेटिकल लॉजिक नहीं है कि लेफ्ट में ही क्यों लिखा, राइट में लिखते थे तो हो सकता है कि हम लोग आज सब लोग वैसे ही बोलते थे कि बढ़ा तो राइट में, कम हुआ तो लेफ्ट में। उन्होंने उस समय क्या किया, एसेट, डेटर्स, एक्सपेंस, लॉसेस अगर ये बढ़ते तो कहां लिखते थे वो? लेफ्ट में, और ये कम होते तो कहां लिखते थे? और लायबिलिटीज, कैपिटल, क्रेडिटर्स, इनकम और गेन्स। एसेट अगर बढ़ी तो कहां पे? लेफ्ट में। लायबिलिटी अगर बढ़ी तो कहां पे? कैपिटल बढ़ा तो कहां पे? क्रेडिटर्स, इनकम, गेन बढ़े तो कहां पे? अपोजिट कम हुआ तो कहां पे लिखेंगे सब? ये सब कम हो गया, लायबिलिटी कम हुई, कैपिटल कम हुआ तो लेफ्ट में। अरे बाबा सर ये बढ़ना कम होना क्यों देख रहे हैं? क्योंकि धंधे में बढ़ने और कम होने के अलावा और होता क्या है? आपके पास आज कैश सौ रुपए है, कल दो सौ रहेगी, क्या हो गई? बढ़ गई। शाम में पचास हो जाएगी, क्या हो गई? कम हो गई। परसों दस करोड़ आ जाएंगे, क्या हो गए? बढ़ गए। बढ़ने कम होने के अलावा तीसरा कुछ होता है क्या? या तो बढ़ेगा या तो कम होगा। कोई भी अकाउंट लो, आपके पास आज कार है दस लाख रुपए की, कल चल के आपने पचास लाख की कार ली, बोलो कार नाम की एसेट कितनी हो गई? पचास लाख। कार बेच दी, कितनी हो गई? जीरो। कार कितनी बची है अब? जीरो। फिर कार खरीद ली दस लाख की, कितने की कार हो गई? दस लाख। तो प्लस माइनस के अलावा कोई तीसरी चीज है क्या accounting में? या तो कोई asset drawing, debtors, expense, losses business में प्लस होगा या तो माइनस होगा। तुम बताओ ना इसके अलावा और कुछ है क्या? या तो liability, capital, creditor, income, gain, या तो प्लस होगा या तो माइनस होगा। ये इसके अलावा और कुछ है क्या? तो ल्यूका डी बार्गो पैसियोली साहब क्या करते थे, ऐसे कुछ लिखते थे। तो asset, drawing, debtors, expense, losses, ये कैटेगरी के अकाउंट अगर बढ़ रहे तो कहां लिखते थे? लेफ्ट में, अपोजिट बोलने का काम नहीं। और liability, capital, creditor, income, gain, ये टाइप के अकाउंट बढ़े तो कहां लिखते थे? राइट में, अपोजिट बोलने का काम नहीं।
और लैटिन टर्म में लेफ्ट मतलब क्या होता है? Debire, which means to left. Latin term में लेफ्ट का मतलब क्या होता है? Debire, which means to left. वहां से शॉर्ट फॉर्म आया डेबिट। और ये सारे लेफ्ट साइड के रिकॉर्ड है, लेफ्ट साइड में रिकॉर्ड किया ना, ये लेफ्ट साइड में रिकॉर्ड किया, तो ये सब कौन से रिकॉर्ड हो गए? डेबिट रिकॉर्ड्स। ये सब क्या हो गए? डेबिट रिकॉर्ड्स। ये कहां पे रिकॉर्ड किया सब? राइट साइड में। Right side Latin term credire, which means to right. और ये राइट साइड के सारे रिकॉर्ड को क्या बोल देंगे फिर? Credit records. क्रेडिट रिकॉर्ड का short form C R, debit record D R. तो C R credit, D R debit. अब डेबिट रिकॉर्ड्स होता है, डी आर यानी डेबिट रिकॉर्ड्स, सी आर यानी क्रेडिट रिकॉर्ड्स। अब हम लोग शॉर्टकट में डेबिट और क्रेडिट बोलते हैं, बट एक्चुअल में डी आर सी आर क्या है? डेबिट साइड वाले रिकॉर्ड और सी आर मतलब क्रेडिट साइड वाले रिकॉर्ड। ये बात समझ में आई क्या सभी को? पक्की बात। तो अब देखो, ये जितना भी मैंने डिस्कशन किया यहां से, यहां से लेके ये यहां तक, इस डिस्कशन को मैं पांच सेकंड में कंक्लूड कर रहा हूं। अब, अब जो मैं बोलने जा रहा हूं वो आपने याद रखना है। अब देखो जरा ध्यान देना, ये जितने भी एसेट कैटेगरी के अकाउंट है, सब लोग ध्यान देना बेटा, ड्रॉइंग्स, डेटर्स, एक्सपेंस, लॉसेस, ये पांच कैटेगरी के जो अकाउंट्स है इनका हमेशा हमेशा के लिए, ये पांच कैटेगरी के अकाउंट्स बढ़ते तो कहां लिखते थे वो? डेबिट साइड में ना। इन पांचों कैटेगरी के अकाउंट्स का इसीलिए मैंने क्या बोल दिया, इनका हर बार डेबिट बैलेंस रहेगा। One more time, one more time. तो एसेट, ड्राइंग, डेटर्स, एक्सपेंस और लॉसेस, इनका हर बार कौन सा बैलेंस रहेगा? Debit balance. अरे बाबा, जैसे मैथ्स में प्लस बैलेंस माइनस बैलेंस होता है ना, वैसे अकाउंट्स में इनका डेबिट बैलेंस रहेगा। मैथ्स में जैसे प्लस माइनस होता है, अकाउंट में क्या है? डेबिट क्रेडिट। तो ध्यान से सुनना, मैं फिर से बोल रहा हूं, अब ये याद रखना है, पिछले दस मिनट का डिस्कशन याद नहीं रहा तो चलेगा, छोड़ देना, ये याद रखो। क्या बोला मैंने? एसेट। अच्छा सुनो सुनो सुनो, आपने आज तक इलेवन ट्वेल्थ में जो कुछ देखा होगा, जो आधा अधूरा आपको याद है, उसको थोड़े समय के लिए साइड में रखना। सब लोग प्लीज ध्यान देना बेटा। Personal, real, nominal, debit receiver, credit the giver, real, debit what comes in, credit what goes out, और nominal, debit expense and losses, credit income gain, सब भूल जाओ, थोड़ी देर के लिए साइड में रख देना। जो मैं एक सिंपल सा एक ही रूल बता रहा हूं, इसी रूल से आपकी एंट्री होगी, इसी रूल से आपकी पोस्टिंग बैलेंसिंग हो जाएगी, इसी रूल से आपकी एडजस्टमेंट हो जाएगी, इसी रूल से आप फाइनल अकाउंट बना लोगे, सब एक ही रूल से हो जाएगा, बरोबर है। तो ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला, एसेट, मेरे साथ साथ बोलो, सब एकदम रिलैक्स हो जाओ, एकदम बिल्कुल कंफ्यूजन वाली कोई बात नहीं है, एकदम सिंपल तरीके से मैं चीज बता रहा हूँ। One plus two is equal to three, इसमें टू पॉइंट नाइन नाइन हो सकता है क्या? नो। थ्री पॉइंट जीरो वन हो सकता है क्या? नो। इतना सिंपल है। हाँ, मेरे साथ साथ सब लोग बोलो, asset, drawing, debtors, expense and losses, इनका हर बार कौन सा बैलेंस रहेगा? Debit balance. One more time, asset, drawing, debtors, expense, losses, इनका कौन सा बैलेंस रहेगा? Debit balance. वेट, मैंने ये नहीं बोला कि हर बार डेबिट होने वाले हैं, मैंने क्या बोला, इनका डेबिट बैलेंस है। मतलब ये टाइप के अकाउंट अगर बढ़ते हैं तो, अगर बढ़ते हैं तो कहां लिखना है? तो यही लिख दूं क्या यहां पे जो पैसियोली साहब ने बोला, ये टाइप के अकाउंट का डेबिट बैलेंस है, मतलब अगर ये बढ़ते हैं तो क्या करना है? डेबिट करना है। बढ़ते हैं तो क्या करना है? इनको डेबिट करना है। अपोजिट कम हुआ तो क्या करना है? हो गई accounting की दुनिया ही खत्म हो गई, इसमें पूरा accounting का ब्रह्मांड खत्म हो गया, बस ये ही था, बस अब इसी को हम लोग यूज करेंगे। आपने एक पांच हजार रुपए का गिटार खरीदा, उस पांच हजार के गिटार से आपने पांच हजार करोड़ कमा लिए, आपने दूसरा गिटार भी नहीं खरीदा, तो कैसे कमाए? अरे उसी गिटार को अलग-अलग तरीके से यूज किया, स्टेज शो में परफॉर्म किया, कभी ऐसे बजाया, कभी ऐसे बजाया, कभी ऐसे बजाया, कभी ऐसे, कैसे भी बजाओ, गिटार एक ही है ना, बस उसे बजाने का तरीका अलग-अलग है। हम लोगों का रूल एक ही है, बस इसी को हम लोग यूज करेंगे। चाहे शेयर कैपिटल टॉपिक हो, चाहे डिबेंचर हो, चाहे कंसोलिडेशन हो, चाहे इलेवन ट्वेल्थ की accounting हो, चाहे CA C S C M में, B Com, M Com, P H D, M Phil, कहीं का भी accounting हो, कोई भी लेवल, समझ में आया क्या? रूल यही यूज करना है। ये बात समझ में आ रही है? सब लोग प्लीज ध्यान देना। मैंने, मैंने जो रूल बताया मैं एक बार फिर से बताता हूं। Assets, drawings, debtors, expense and losses, ये पांचों कैटेगरी का कौन सा बैलेंस है बताओ? डेबिट बैलेंस है। मतलब ये टाइप के अकाउंट अगर बढ़ते हैं तो डेबिट करो, अपोजिट कम हुआ तो क्रेडिट करो। सर ये बढ़ना कम होना कहां से समझ में आएगा? ट्रांजैक्शन से। ट्रांजैक्शन पढ़ो, मातृभाषा में कन्वर्ट करो और चेक करो कौन सा अकाउंट बढ़ रहा है, कौन सा कम हो रहा है। जैसे मैंने कार खरीदी, कार मैंने परचेस किया, तो मेरे पास कार जो एसेट अकाउंट है वो इंक्रीज होगा या डिक्रीज? Very good, increase. मैंने कार परचेस किया तो कार मेरे पास आई या गई? आई, तो कार इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ? इंक्रीज।
कार खरीदने के लिए मैंने कैश पे किया, तो मेरे पास कैश नाम का जो असेट अकाउंट है वो बढ़ेगा या कम होगा? कम होगा। कॉमन सेंस, कैश पे किया तो कैश कम हो गया। सैलरी की वजह से खर्चे बढ़ रहे हैं, तो जब भी मैं बोलूंगा कि मुझे सैलरी देना है दस हजार की, मुझे सैलरी और देना है पांच हजार का, मुझे सैलरी और देना है तीन हजार का, तो सैलरी मेरे खर्चे को बढ़ा रहा है, एक्सपेंस बढ़ रहे हैं। कैशियर कैश लेके भाग गया, लॉसेस बढ़ गया, उसने कैश वापस लेके आ गई, लॉस कम हो गए। उसके मन में देवी आई, बोली ये इसकी कैश वापस देके आना तो तेरा ऐसा ऐसा हो जाएगा। कैशियर वापस आ गया, लो साहब मैं चोरी किया था, आपका कैश वापस ला करके दे दिया। तो बोलो लॉस बढ़ा या कम हुआ? कम हो गया। वापस भाग गया लेके, लॉस बढ़ गया, वापस लेके आ गया, लॉस कम हो गया। अरे बढ़ना है कम होने के अलावा और कुछ है क्या? ये बात समझ में आ रही है? एक बार फिर से बोलूं, बोलो बेटा, assets, drawing, debtors, expense and losses, इनका हर बार कौन सा बैलेंस रहेगा? अगर ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं तो डेबिट करो, कम हुआ तो क्रेडिट करो। बढ़ना है कम होना कहां समझ में आएगा? ट्रांजैक्शन से। उसके बाद liabilities, capital, creditors, income, gain, इनका कौन सा बैलेंस? ऊपर में सबका था डेबिट बैलेंस, इनका कौन सा बैलेंस रहेगा? Credit balance. रूल बता दो, अगर ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं तो क्रेडिट करो, क्रेडिट बैलेंस बढ़ता है तो क्रेडिट करो, डेबिट बैलेंस वाले अकाउंट बढ़ते हैं तो डेबिट करो, अपोजिट कम होते हैं तो डेबिट। सर ये ये एक बार रूल बता दो। अरे तो मैथ्स का रूल है ना आपका बचपन का, देखो तो जरा मैं लिख रहा हूं, आप बताना सही है कि गलत है। प्लस थ्री को प्लस फाइव पे लेके जाना है तो बताओ टू को आप क्या करोगे? प्लस, सेम ही तो लिखा मैंने। डेबिट को और बढ़ाना है तो क्या करेंगे? डेबिट। प्लस को और बढ़ाना है तो क्या करेंगे? प्लस। क्रेडिट को और बढ़ाना है तो क्या करेंगे? क्रेडिट। सही है क्या? मैथ्स का तो लॉजिक है। प्लस थ्री को प्लस वन पे लाना है तो टू को क्या करेंगे? माइनस। यानी प्लस नंबर को कम करना है तो क्या करेंगे? माइनस। सेम डेबिट को अगर कम करना है तो क्या करेंगे? क्रेडिट को अगर कम करना है तो क्या करेंगे? सिंपल लॉजिक है कि नहीं? कुछ बात थी इसमें। एक बार फिर से, डेबिट बैलेंस वाले अकाउंट अगर बढ़ते हैं तो डेबिट करो, बस इतना भी बोल दिया तो accounting सब्जेक्ट खत्म हो गया। बस यही चीज हम लोग सैकड़ों बार यूज करेंगे। One more time, if debit balance further increase will be debited. एक बार फिर से, डेबिट बैलेंस वाले अकाउंट्स अगर इंक्रीज होते हैं तो उन्हें क्या करना है? डेबिट।
आपका सवाल सर कौन से है वो डेबिट बैलेंस वाले अकाउंट? ये asset, drawing, debtors, expense, losses, इन सब का हमेशा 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 के लिए कौन सा बैलेंस है? डेबिट बैलेंस है। वेट, मैंने ये नहीं बोला कि हर बार डेबिट होने वाले हैं, मैंने क्या बोला, इनका डेबिट बैलेंस है। और ये टाइप के अकाउंट अगर बढ़ते हैं तो डेबिट करो, ये टाइप के अकाउंट अगर कम होते हैं तो, और ये बढ़ना या कम होना समझ में आएगा ट्रांजैक्शन से। उसके बाद लायबिलिटीज, कैपिटल, क्रेडिटर्स, इनकम और गेन, इनका कौन सा बैलेंस है? क्रेडिट बैलेंस है। सर क्यों है क्रेडिट बैलेंस इनका? मुझे क्या पता, वो ल्यूका डी बार्गो पैसियोली इन सबको राइट साइड में लिखता था, इन सबको कहां लिखता था? लेफ्ट में लिखता था। देखो ना, ऐसे ड्रॉइंग डेटर्स एक्सपेंस लॉसेस बढ़ते तो लेफ्ट में लिखता था, तो मैंने क्या लिख दिया है, सब डेबिट रिकॉर्ड्स वाले अकाउंट है, मतलब इनका डेबिट बैलेंस है, मतलब ये लेफ्ट साइड वाले अकाउंट है, ये बढ़ते हैं तो लेफ्ट में लिखो, कम होते हैं तो राइट में लिखो। कुछ बात समझ में आई क्या? वन मोर टाइम, एक बार फिर से। So assets, drawing, debtors, expense and losses, इन सबका हमेशा कौन सा बैलेंस है? Debit balance. ये टाइप के अकाउंट अगर बढ़ते हैं तो डेबिट करो, ये टाइप के अकाउंट अगर कम होते हैं तो क्रेडिट करो। बढ़ना कम होना समझ में आएगा ट्रांजैक्शन। एंड आगे एसेट के अपोजिट लायबिलिटी, ड्राइंग के अपोजिट, डेटर्स के अपोजिट, एक्सपेंस के अपोजिट, लॉसेस के opposite. One more time, liabilities, capital, creditors, income, gain, इन सब का कौन सा बैलेंस है? ये टाइप के अकाउंट अगर बढ़ते हैं तो क्रेडिट करो और कम हुए तो डेबिट करो। मेरे साथ साथ बोलो, assets, drawing, debtors, expense and losses. Asset, drawing, हाँ बेटा ये ड्राइंग्स भी आएगा, ये यहाँ पे ना एक बच्चे ने लिखा सर ये ड्राइंग भी आएगा क्या? हाँ बेटा ड्राइंग्स भी आएगा, ठीक है। Asset, drawings, debtors, expense and losses, इन सभी का कौन सा बैलेंस है? Debit balance. One more time, all assets, drawing, debtors, expense and losses are always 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 having debit balance. If these accounts further increase will be debited, if these accounts decrease will be credited. एक बार फिर से बोलूं, assets, drawing, debtors, expense and losses, ये पांचों कैटेगरी के अकाउंट्स का हर बार डेबिट बैलेंस रहेगा। ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं तो डेबिट करो, कम हुआ तो क्रेडिट करो। इसके opposite liabilities, capital, creditors, income, gain, इनका कौन सा बैलेंस रहेगा? Credit balance. ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं तो क्रेडिट करो, कम हुआ तो डेबिट करो। बीस पच्चीस बार हो गया बोल के, अब आप बोल पाओगे पक्का? कौन बच्चा ट्राई करेगा खुद से? सुमोटो, हाथ खड़े करो। हाँ बोल बेटा। हम्म।
हम्म वेरी गुड। हम्म इनकम गेन कम हुआ तो डेबिट करेंगे। आप बोलो बेटा। हम्म इनका क्रेडिट बैलेंस है, further increase will be credited, if decrease will be debited. हाँ बोलो। हम्म हम्म बोलो, वापस याद करो, तब तक मैं वापस पूछूंगा आपको। हाँ बोलो, याद करो, पूछूंगा वापस। हाँ नहीं, वापस ट्राई करो, बढ़ेगा तो डेबिट करेंगे, डेटर नहीं। हाँ आप बोलो। Asset drawing debtors expense losses. हाँ बढ़ेंगे तो और कम हुआ तो डेबिट होगा। पीछे यस बालकनी। हाँ आप बोलो। हाँ हम्म कम हुआ तो वेरी गुड। हाँ अति बहुत बढ़िया। और पीछे हाँ बेटा आप बताओ। हाँ ये दीवार के पास। हम्म नहीं, इनका डेबिट बैलेंस है, increase will be debited. Very good. नहीं वापस ट्राई करो। हाँ बोल, ये तीन बच्चों वापस पूछने वालों। हाँ बोल बेटा, हो गया? हाँ बोल। बरोबर बरोबर बरोबर। हम्म हाँ क्रेडिटर्स कम हुआ तो डेबिट, बहुत बढ़िया। हाँ एक बार जल्दी बोल दे। हाँ बरोबर।
हाँ, liability, capital, creditor, income, gains कम हुआ तो डेबिट। एक बार सब लोग एक साथ बोलो तो बेटा, all assets, drawing, debtors, expense and losses are always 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 having debit balance. If these accounts further increase will be debited, if decrease will be credit. And all liabilities, capital, creditors, incomes and gains are always having credit balance. If these accounts increase will be, if decrease will be. Thank you so much guys, love you all, take care, bye. <laughs>